हेलो दोस्तों, welcome to Success Plus Academy. मैं हूं सुमित चौधरी और आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे Russian Revolution के बारे में, यानी रूसी क्रांति के बारे में। देखिए दोस्तों, वैसे तो रशिया में बहुत सारे रिवॉल्यूशन हुए हैं, इस रिवॉल्यूशन से पहले भी और इसके बाद भी बहुत सारे रिवॉल्यूशन हुए हैं, लेकिन ये जो रिवॉल्यूशन है जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, साल 1917 का रिवॉल्यूशन, इसको कहा जाता है द Russian Revolution, क्योंकि इसका जो इम्पैक्ट था वो सिर्फ रशिया में नहीं था, इसका ग्लोबल इम्पैक्ट था। और वो इम्पैक्ट क्या था वो आप धीरे-धीरे यहाँ पे समझेंगे। एक तो आप यहाँ से देखिए कि इसी रिवॉल्यूशन के बाद में सोवियत यूनियन का राइज हुआ। वो USSR के नाम से आप जानते हैं ना, जो सोवियत संघ था जिसमें 15 देश थे शामिल थे रशिया को इंक्लूडिंग करके। तो ये साल 1922 में इसका राइज हुआ और ये साल 1991 में विघटित हुआ था, टूट गया था, आप जानते ही हैं, सब देश अलग-अलग हो गए थे। इसका राइज हुआ और बहुत सारे पॉलिटिकल और सोशल चेंजेस आपको इस रिवॉल्यूशन के बाद में दिखेंगे और दुनिया भर में इसकी छाप आपको दिखेगी। क्या छाप दिखेगी? एक तो ये जो सोवियत यूनियन है ये दुनिया की पहली एक कम्युनिस्ट बॉडी बनी थी जिसको कम्युनिस्ट गवर्नमेंट यहाँ पे स्टैब्लिश हुई थी। वो सोशलिज्म और वो Communism जो दुनिया भर के लिए एक ऐसे लगता था कि ये प्रैक्टिकल थ्योरी नहीं है, कार्ल मार्क्स की बातों को लोग इतना सीरियसली नहीं लेते थे, सीरियसली लेते थे लेकिन उनको ऐसा लगता था कि ये प्रैक्टिकल बातें नहीं हैं, ये जो बातें बोली जा रही हैं ये सिर्फ किताबों में हैं, ये सिर्फ विचार करने के लिए और डिबेट करने के लिए अच्छी हैं, लेकिन ये बातें प्रैक्टिकल आप कहीं पे इसको इस्टेब्लिश नहीं कर पाते, कर सकते। तो ये किसने इस्टेब्लिश करके दिखाया? ये कर पाया ये व्यक्ति जिसका नाम था व्लादिमीर लेनिन, और इसी रिवॉल्यूशन के दौरान ये सब चीज़ें हुई। तो इसी को हमें डिटेल में पढ़ना है। और अगर आप world history को जानना चाहते हैं, साथ ही साथ आप किसी भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप UPSC की तैयारी कर रहे हों, SSC की, रेलवे की या किसी भी दूसरे कंपटीशन एग्जाम की, तो आप Success Plus Academy को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आने वाले वीडियोज़ की आपको अपडेट मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये जो Russian Revolution है जिसने सामाजिक और राजनीतिक स्तर पे बड़े चेंजेस लेके आया ये और रिवॉल्यूशन, जिसने समाज का जो लोअर तबका है जिसको लोअर स्ट्रेटा कहा जाता है, उसके लिए ये रिवॉल्यूशन बहुत बड़ी उम्मीद की किरण था, सिर्फ रशिया में ही नहीं बाकी दुनिया भर के ही किनारों में, क्योंकि सोशलिज्म जो एक उस समय पे बहुत ही ऐसा आइडिया था जिसकी तरफ सब लोग आकर्षित हो रहे थे, क्योंकि उससे पहले तो सोशलिज्म का जो प्रो और कॉन्स देखे नहीं थे लोगों ने, बस उसके आइडियाज़ के ऊपर ही बात हो रही थी और लोग इससे काफ़ी खुश थे। उस आइडिया को इन्होंने प्रैक्टिकली पॉसिबल करके दिखाया, तो जो लोअर स्टेटा है उसको इक्वलिटी का राइट मिला। लेकिन ये जो रिवॉल्यूशन है ये कैसे हुआ? ये साल 1917 में हुआ और दो चरणों में हुआ, दो फेज में हुआ। एक तो हुआ फरवरी में जिसको February Revolution बोला जाता है, और एक हुआ अक्टूबर में, इसको बोला जाता है October revolution. अब यहाँ पे कई बार कन्फ्यूजन हो जाता है कि ये फरवरी वाला जो रिवॉल्यूशन है ये एक्चुअल में मार्च में हुआ था और जो अक्टूबर का रिवॉल्यूशन है ये एक्चुअल में नवंबर में हुआ था। ऐसा क्यों, उस चीज़ को आप एक बार के लिए समझ लीजिए। देखिए दो तरह के कैलेंडर थे और मैं आपको बता दूं, एक जूलियन कैलेंडर, एक तो होता है ग्रेगोरियन कैलेंडर ग्रेगोरियन कैलेंडर जिसको हम अभी इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है। अभी जो कैलेंडर स्टार्ट होता है ये साल 1582 में शुरू हुआ था, इसको ग्रेगोरियन कैलेंडर कहा जाता है और पोप ग्रेगोरी ने इसको शुरू किया था। लेकिन इससे पहले भी जो कैलेंडर चलता था उसको बोलते हैं जूलियन कैलेंडर। जूलियन कैलेंडर ये कैलेंडर बहुत पुराने समय से चल रहा है और ये भी जो कैलेंडर है वो जीसस क्राइस्ट के जन्म के हिसाब से ही चलता है। ऐसा नहीं है कि कोई ज़्यादा डिफरेंस है। इन दोनों कैलेंडर के बीच में सिर्फ 12 दिन का गैप है। 12 दिन का गैप, हालांकि ये धीरे धीरे आगे चल के बढ़ता जाएगा और ये सिर्फ कैलकुलेशन के आधार पे है, क्योंकि ये जो कैलेंडर था इसकी कैलकुलेशन उतनी ज़्यादा सटीक नहीं थी जितनी ये जो ग्रेगोरियन कैलेंडर है इसकी गणनाएं हैं। तो ये कैलेंडर साल 1582 में आ गया था और बहुत सारे यूरोपियन कंट्री को कंट्रीज़ ने इसको अडप्ट भी कर लिया था। लेकिन रशिया ने रशिया ने इस ग्रेगोरियन कैलेंडर को इस्तेमाल करना शुरू किया था साल 1918 में और रिवॉल्यूशन कब हुआ? साल 1917 में। तो 1917 तक जो कैलेंडर इस्तेमाल करता था रशिया वो था जूलियन कैलेंडर और इसी की वजह से ये डेट का कन्फ्यूजन है। और हमेशा ग्रेगोरियन कैलेंडर हमेशा आगे चलता है 12 दिन, तो 12 दिन आगे चलता है, इसीलिए ये मार्च महीना जो है उसमें शुरू हुआ था। लेकिन रशिया के लोग इसको क्या बोलेंगे? February Revolution. और अक्टूबर वाला रिवॉल्यूशन जो है जो एक्चुअल में नवंबर में शुरू हुआ उसको October revolution कहते हैं, ठीक है। ये डेट का कन्फ्यूजन आपको नहीं रहना चाहिए अब, आई थिंक। अब बात आती है कि February Revolution में क्या हुआ। February Revolution में यहाँ पे जो मोनार्की थी जिसको जार की सत्ता कहते थे वो यहाँ पे कंप्लीटली ख़त्म हो गई और यहाँ पे एक इम्पीरियल गवर्नमेंट बनी, एक प्रोविजनल गवर्नमेंट बनी, ठीक है। तो मोनार्की का एंड तो हो गया था February Revolution में, ठीक है। उसके बाद जो सेकंड फेज था October revolution, इसमें जो मैं बोल्शेविक्स की बात कर रहा हूँ, जो लेनिन की अभी बात कर रहा था, वो लेनिन की पार्टी हुआ करती थी बोल्शेविक्स। आगे चल के तो ये कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ रशिया और सोवियत यूनियन बन गई, लेकिन पहले इसका नाम हुआ करता था बोल्शेविक्स। तो बोल्शेविक्स का ये आंदोलन था, इसको कई बार बोल्शेविक्स रिवॉल्यूशन भी कहते हैं। इसने क्या किया, इस इंपीरियल गवर्नमेंट का तख्ता पलट करके पावर को खुद कैप्चर कर लिया। मतलब यहाँ पे लेनिन के पास पावर आ गई और वो यहाँ पे USSR के पहले प्रीमियर बने, यानी कि एक तरीके से वो अपने आप को डिक्टेटर ऑफ प्रोलेटेरिएट बोलते थे, वो आगे मैं आपको बताऊंगा ही। और यहाँ से सोवियत यूनियन साल 1922 में बना। रिवॉल्यूशन तो सत्रह सौ, उन्नीस सौ सत्रह में ही ख़त्म हो गया था मान लीजिए दिसंबर, लेकिन उसके बाद एक सिविल वॉर का टाइम आता है, रशिया में सिविल वॉर चलता है, उसके बारे में हम अब डिटेल में बात करेंगे, ठीक है। तो हमें बैकग्राउंड पढ़ना है, रिवॉल्यूशन के कॉजेज़ पढ़ने हैं, मेजर जो इवेंट्स हैं उनको पढ़ना है और उसके बाद इसके सिग्निफिकेंस, इसके आफ्टरमैथ या इसकी लेगेसी है उसके बारे में भी बात करेंगे। लेकिन एक बार के लिए आपका जो शॉर्ट नोट्स बन जाएं, अगर आप रिवॉल्यूशन को पूरा जानना चाहते हैं कहाँ से कहाँ तक गया, तो मैं एक बार यहाँ पे आप इसको स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और इसको एक बार के लिए देख लीजिए। साल 1900 में जार जो है निकोलस सेकंड यहाँ पे रूल कर रहा था रशियन एम्पायर में। मैं डिटेल में आपको आगे बात बताता जाऊँगा, अभी यहाँ पे मैं फास्ट फास्ट बोलता हुआ जा रहा हूँ क्योंकि बार बार ना बोलना पड़े। 1904 में रशिया और जापान के बीच में एक बहुत बड़ा युद्ध हुआ, उसमें जापान जीत गया, जिसकी वजह से Russia को बहुत बड़ा लॉस इकोनॉमिकल और इनकी प्रेस्टीज के ऊपर बड़ा ही अटैक हुआ, जिसकी वजह से लोगों ने जार के खिलाफ आंदोलन कर दिए। आंदोलन के बहुत सारे और भी कारण थे। साल 1905 में एक बड़ी घटना होती है जिसको कहते हैं Bloody Sunday. Bloody Sunday के दिन क्या हुआ कि बहुत सारे लोगों के ऊपर जार ने गोलियां चलवा दी, जो आंदोलनकारी थे उनको मरवा दिया, जिसकी वजह से ही वो आंदोलन और ज़्यादा तेज हो गया और जार को मजबूरन एक नया लेजिस्लेचर बनाना पड़ा जो कि जनता का प्रतिनिधित्व करता था, जिसका नाम रखा गया ड्यूमा। ठीक है, 1914 में फर्स्ट वर्ल्ड वॉर शुरू हो चुका था, जिसमें Russia शुरुआत से ही शामिल हो चुका था। ठीक है, एलाइड पावर की तरफ था, दूसरी तरफ सेंट्रल पावर्स थी, आपको पता ही है, जहाँ पे जर्मनी उनका एक तरह से लीडर था, जापान था उनकी साइड। तो यहाँ से Russia को फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में काफ़ी सारा नुकसान हो रहा था शुरुआती समय में, और उसके बाद आगे क्या हुआ वो तो हम बाद में बात करेंगे ही। फिर February Revolution शुरू हुआ, मोनार्की का अंत हुआ। फिर October revolution हुआ जिसमें प्रोविंशियल गवर्नमेंट है वो ख़त्म हो गई और लेनिन ने खुद को यहाँ पे डिक्टेटर घोषित कर दिया वर्कर्स का। ठीक है, साल अठारह सौ उन्नीस, उन्नीस सौ अठारह से लेके बीस तक रश सिविल वॉर चला, जो रेड और वाइट्स के बीच में चला और रेड्स इसमें जीत गए। कौन थे रेड्स, हम बात करेंगे। साल 1922 में लेनिन ने यहाँ पे सोवियत जो union of Soviet socialist republics है इसका एस्टेब्लिशमेंट किया, USSR का, और इसके वो कम्युनिस्ट पार्टी के पहले लीडर बने और उन्होंने इस कम्युनिस्ट आइडिया को एक तरीके से प्रैक्टिकल शेप दे दी और ये आगे चल के साल उन्नीस सौ इक्यानवे तक चलता रहा और यहाँ तक इसके बाद ये डिसॉल्व हो गया। ठीक है, हालांकि अभी भी कम्युनिस्ट सरकारें हैं दुनिया भर में, लेकिन ये USSR जो लीडर हुआ करता था इन संगठनों का वो ख़त्म हो गया। <clears throat> अब बात करते हैं बैकग्राउंड की, और बैकग्राउंड में हम सबसे पहले उस रशियन अंपायर को समझते हैं और उसकी राजनीति को समझते हैं कि वहाँ पे रूल कौन कर रहा था। देखिए, बात करें सबसे पहले साल 1613 की, तो वहाँ पे एक नोबल था, एक यंग बोयाल या नोबल मैन था, जिसको रशियन में बोयार कहते हैं, इसको जिसका नाम था माइकल रोमानोफ। रोमानोफ, इस व्यक्ति को जार नियुक्त किया गया, जनता ने इसको जार अपॉइंट किया, अपॉइंट किया, ध्यान रखिएगा। उसके बाद ये रोमानोफ फैमिली जो थी ये रूल कर रही थी काफ़ी सालों तक। शुरुआती जो जार थे, जिस कई बार जार को टी एस ए आर लिखा जाता है, टी साइलेंट है, कई बार सी जेड ए आर लिखा जाता है, तो दोनों एक ही बात है, दोनों को जार ही बोलते हैं। ठीक है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद साल सत्रह सौ इक्कीस, इक्कीस तक तो ये जार जो हैं ये लोगों के बीच में रहे और उनके पास ज़्यादा ताकत थी नहीं, ठीक ठाक एक तरीके से ये फ्यूडल लॉर्ड की तरह ही काम करते थे। लेकिन बाद में आगे चल के इस समय साल 1721 में पीटर वन जो था, इस व्यक्ति ने खुद को एम्परर ऑफ Russia घोषित कर दिया, एम्परर घोषित कर दिया। और एम्परर जब किसी ने घोषित किया, इसका मतलब उसके पास तक सत्ता जो है वो कम्प्लीटली आ गई है, वो अब्सोल्यूट मोनार्क बन गया है, उसके ऊपर किसी का कंट्रोल नहीं रहा है। तो ये रोमनोव फैमिली थी, रोमनोव डायनेस्टी थी। तो आप <clears throat> हो सकता है कोई ये सवाल पूछे या कमेंट में कहे कि एजेंट रोमनोव अवेंजर्स वाली वो तो नहीं, उसी इसी फैमिली से बिलोंग करती थी क्या वो? नहीं, ऐसा तो नहीं है। तो ये रोमनोव है, नाम वही है एक्चुअल में, उसमें भी यही नाम इस्तेमाल करते हैं, कई जगह ओ डबल एफ भी इस्तेमाल कर देते हैं रोमनोव में। तो ये जार जो है ये टाइटल हुआ करता था ये रशियन एम्पायर, एम्पायर का, एम्परर का, ठीक है। अब ये है इतना बड़ा रशियन एम्पायर जो कि आज भी दुनिया का सबसे बड़ा देश रशिया ही है, और इनका एम्पायर भी बहुत बड़ा था, नो डाउट, ठीक है। तो ये रशियन एम्पायर था। ये मॉस्को शहर है जो कि आज की राजधानी है, और ये सेंट पीटर्सबर्ग शहर है जिसको पेट्रोगार्ड भी कहा गया, कभी लेनिनग्राड भी कहा गया, लेकिन पुराना नाम भी इसका सेंट पीटर्सबर्ग था और आज भी इसका नाम सेंट पीटर्सबर्ग ही है। ये उस समय पहले की राजधानी हुआ करती थी जब रशियन एम्पायर जार की सत्ता के अंडर हुआ करता था तब, ठीक है। अब इसके बाद चलते हैं निकोलस सेकंड पे। साल उन्नीस सौ चौदह, उन्नीस सौ के आसपास चलते हैं। साल अठारह सौ चौरानवे में अलेक्जेंडर थर्ड जो है उनकी डेथ हो जाती है नवंबर महीने में, और उनके बाद उनके बेटे यानी कि निकोलस सेकंड जो हैं ये सत्ता को संभालते हैं। उसी साल ये एक जर्मन प्रिंसेस जिसका नाम होता है अलेक्जेंड्रा, उससे ये शादी कर लेते हैं और ये यहाँ पे बन जाती हैं जारीना, ठीक है। तो जारीना और जार यहाँ पे नियुक्त हो जाते हैं और ये इन्होंने अपना राज्याभिषेक करवाया है। तो जार हैं ये निकोलस सेकंड और ये इनकी वाइफ अलेक्जेंड्रा, ठीक है। अब इनका जो कैरेक्टर है अलेक्जेंड्रा का, ये काफ़ी कंट्रोवर्शियल था। ऐसा माना जाता है कि जारीना जो हैं ये अलेक्जेंड्रा, इनके जो रिलेशन थे राजा के साथ वो उनकी, वो थोड़े अलग से थे और उनके कुछ रिलेशन जो हैं, रासपुतिन नाम का एक व्यक्ति था, ये रशिया में उस समय काफ़ी इन्फ्लुएंसर रहा था इस फैमिली का, ये जो जार के फैमिली थी इसके लिए काफ़ी इन्फ्लुएंसर रहा था ये। और ऐसा कई बार ऐसा लोग मानते हैं कि जारीना जो अलेक्जेंड्रा है उसके साथ इसके कुछ संबंध थे, रिलेशंस थे, कंट्रोवर्सी थी और उसकी वजह से लोग इससे ना, इसको नापसंद करते थे। और ये काफ़ी सारे क्लेम करता था कि ये ऐसा है, इसके पास कुछ जादुई ताकतें हैं, अलौकिक शक्तियाँ हैं इसके पास, और राजा भी इसकी बातें मानता था। मतलब इनडायरेक्टली ये है कि जार जो है वो अपनी सत्ता चला रहा था, इसको एडवाइस कर रही थी इसकी जारीना, और इस जारीना को एडवाइस कर रहा था रासपुतिन। तो ये बात लोगों को पसंद नहीं आ रही थी, स्पेशली जो नोबल थे वहाँ पे उनकी बात नहीं सुनी जा रही थी, रासपुतिन की बात सुनी जा रही थी। इससे वो चिढ़ के साल 1916 आते आते तो इस रासपुतिन की इन्होंने हत्या करा दी, ठीक है। वहाँ के जो नोबल मैन्स थे उन्होंने इसकी हत्या करा दी। तो एक तरीके से आप देख रहे हैं कि जार की सत्ता के अंदर लोगों का जो विश्वास है वो टूट रहा था। अब बात करते हैं अपनी उन घटनाओं पे आते हैं जिसका हमने अभी जिक्र किया था। सबसे पहले बात करते हैं russo-japanese war जो कि 1904 में लड़ा गया। देखिए उस समय ग्लोबली दो बहुत बड़ी ताकतें थी, वैसे तो रशिया जो कि ये रशियन एम्पायर है और इसका ये ईस्टर्न ईस्टर्न एरिया है और यहाँ पे देखो इसके साथ जापान लगता है। आज का जापान जो है उस समय का जापान का ये एम्पायर हुआ करता था। तो इनके साथ देखो इनके बीच में मंचूरिया आता है, ठीक है, जापानीज सी आता है और कोरियन एम्पायर आता था, ठीक है। अब इसके बाद क्या होता है कि रशिया और जापान दोनों ही इस इलाके को, कोरियन एम्पायर और मंचूरिया वाले इलाके को कंट्रोल करना चाहते थे। दोनों की एक्सपांशनिस्ट पॉलिसी थी, दोनों ही एक्सपांशन करना चाहते थे, बड़ी इंपीरियल पावर थी। तो बात ऐसी है कि देखिए रशिया जो है, आज का रशिया भी मान लीजिए और उस समय का रशिया भी, इनके पास जो पोर्ट्स थे ना, वो ज़्यादातर पोर्ट्स ऐसे थे जहाँ पे पूरे साल वो ओपन नहीं रहते थे। बर्फ़बारी बहुत ज़्यादा होती है रशिया में, आप जानते हैं कि नॉर्दर्न इलाके में, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में पड़ता है और यहाँ पे सर्दी ज़्यादा पड़ती है। तो इनके सारे के सारे जो पोर्ट्स हैं वो काम नहीं करते साल भर। एक तो इनके पास ये पोर्ट था जिसको ये कंट्रोल करना चाहते थे, ये पीए जो है, ये वाला पोर्ट जो है, इसको कंट्रोल करने में मंचूरिया और कोरियन पेनिनसुला के पास जो पड़ता है ये पोर्ट, तो इस पोर्ट को कंट्रोल करने के लिए रशिया जोर लगा रहा था। दूसरी तरफ जापान जो है ये नहीं चाहता था कि रशिया के कंट्रोल में ये वाला इलाका जाए। तो उसके बाद इनके बीच में एक लड़ाई चलती है और इस वॉर में पहली बार किसी एशियाई ताकत ने किसी यूरोपियन ताकत को हराया था। अब यूरोपियन ताकत कौन? रशिया। अब रशिया तो यूरोप में भी है और एशिया में भी है, लेकिन ये दोनों ही कॉन्टिनेंट का माना जाता है, इसीलिए इसको कहा गया। बस बात यह है, आप कहें तो आप एक एशियन पावर ने एशियन पावर को हराया, और चाहे कहने को आप ये भी मान सकते हैं क्योंकि रशिया दोनों में ही आता है। तो इसीलिए रशिया इस वॉर में हार गया और रशिया इतना बड़ा अंपायर होने के बाद हार गया, तो ये इसकी, इनकी प्रेस्टीज के लिए बड़ा ही इनके ऊपर दाग था और ये जार भी जानता था और यहाँ की जनता भी जानती थी। वॉर में हारा तो सही ही रशिया, साथ ही साथ इनका बहुत ज़्यादा वेल्थ का भी नुकसान हुआ, पैसे का भी बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ, इकोनॉमिक कंडीशन भी इनकी ख़राब हुई। इससे क्या है कि लोग नाराज़ हो गए और लोगों ने इनके खिलाफ और रिवोल्ट कर दिए जो जार हैं उनके खिलाफ। देखिए सिर्फ यही कारण नहीं था, बहुत सारे कारण थे। अब उन कारणों को समझते हैं। उससे पहले एक बात करते हैं कि रशिया में साल 1905 में एक रिवोल्यूशन और हुआ था। एक छोटा रिवोल्यूशन था, लेकिन उस रिवोल्यूशन ने भी कुछ चेंजेस लाए और वो रिवोल्यूशन आगे चल के साल 1917 के रिवोल्यूशन का भी एक बड़ा कारण बनता है। और वो कैसे, देखिए शुरुआत में हम बात करते हैं इंडस्ट्रियलाइजेशन की। वैसे तो 18वीं शताब्दी में इंडस्ट्रियलाइजेशन शुरू हो गया था, सबसे पहले ब्रिटेन में शुरू हुआ था, उसके बाद यूरोप के बहुत सारे देशों में फैला, यूएसए में फैला, लेकिन उसके बाद रशिया में ये काफ़ी लेट पहुंचा। लगभग अर्ली ट्वेंटी सेंचुरी और नाइनटीन सेंचुरी के अंतिम टाइम पे ये यहाँ पे पहुंचा। इंडस्ट्रियलाइजेशन जब रशिया में पहुंचा तो ऑब्वियसली इंडस्ट्रियलाइजेशन के साथ आपके यहाँ पे समाज में भी एक बहुत बड़ा परिवर्तन आता है, पॉलिटिक्स में भी परिवर्तन आता है, यहाँ पे वो सोशलिज्म के जो आइडियाज़ थे जो यूरोप में पनप रहे थे उनका भी यहाँ पे आपके यहाँ पे राइज देखने को मिलेगा, क्योंकि वर्कर क्लास जो है उसका राइज होता है, लेबर क्लास का यहाँ पे राइज होता है, क्योंकि वो लोग फैक्ट्रीज़ में और लेबर जो है काम करते हैं। तो यहाँ पे एक चेंज आपको दिखेगा, सोशल और पॉलिटिकल चेंज। शहरों में जनसंख्या बढ़ने लगेगी, गाँव में से लोग शहरों की तरफ जाना शुरू कर देंगे रोज़गार की तलाश में। तो ये सब चीज़ें यहाँ पे हो रही थी। उसके बाद क्या है कि पॉपुलेशन भी बढ़ रही थी, पॉपुलेशन बढ़ रही थी शहरों की, तो वहाँ पे खाने पीने की समाज सामान की कमी हो रही थी, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ रहा था क्योंकि जनसंख्या बढ़ रही थी, ठीक है। उसके बाद आप जानते हैं कि रशिया का जो क्लाइमेट है वो थोड़ा बहुत ज़्यादा सूटेबल नहीं है कृषि के लिए, और इससे पहले कृषि प्रधान देश ही हुआ करता था रशिया, ठीक है। तो उस समय साल उन्नीस सौ चार पाँच में एक और ज़्यादा यहाँ पे सर्दियाँ पड़ गई और मौसम जो है यहाँ पे इतना ख़राब हो गया कि क्रॉप फेलियर हो गया। क्रॉप फेलियर होने की वजह से यहाँ पे खाने पीने की चीज़ें और महंगी हो गई, यानी कि इन्फ्लेशन हो गया, और लोग धीरे धीरे गुस्सा हो गए। उनके पास बेसिक रिक्वायरमेंट्स की जो चीज़ें हैं वो भी इनके पास नहीं थी, ठीक है। और उसके बाद ये russo-japanese war हो गया 1904 का, जिसने इस इस रिवॉल्यूशन से पहले आग में घी का काम किया, ठीक है। तो यहाँ पे फिर मास प्रोटेस्ट रशिया में शुरू हो गए हैं जार के खिलाफ। और ये जो सेंट पीटर्सबर्ग शहर जिसको मैंने कहा, कहा था पेट्रोग्राड, वहाँ पे लोग इकट्ठे होने शुरू हो गए, जार से रिफॉर्म्स की मांग करना शुरू कर दिया। उन्होंने कहा कि हमारी लाइफस्टाइल जो ख़राब है, जो वर्कर क्लास हैं उनके लिए रिफॉर्म्स लेके आए जाए, हमारे लिए एक ऐसी बॉडी बनाए जो हमारे लिए काम करे, जैसे लेजिस्लेचर की तरह इन्होंने डिमांड करी थी बेसिकली। तो शुरू में राजा जो है, ये जो जार है, इसने इन चीज़ों को दबाने के लिए लोगों के ऊपर शूट आउट करवा दिया। ये इसकी बहुत बड़ी गलती थी और इसी को कहा जाता है Bloody Sunday. Bloody Sunday जो है 1905 की एक बहुत ही फेमस घटना है और इसी दिन लोगों के ऊपर जैसे जलियांवाला बाग हुआ था उसी तरीके की घटना आप इसको मान सकते हैं। जलियांवाला बाग तो चलो वो तो अंग्रेज़ थे, दूसरे देश के लोग थे, इसने तो अपने ही लोगों के ऊपर अटैक करवा दिया था, उनके ऊपर गोलियाँ बरसवा दी थी। तो आप एक बात जानते हैं कि किसी भी रिवॉल्यूशन को, किसी भी आंदोलन को दबाने के लिए अगर उनका लीडर, उनका राजा अगर उनके ऊपर गोलियां चलवा देता है तो उसके बाद वो आंदोलन हमेशा पीक पे ही जाता है, ऊपर ही जाता है, कभी भी लोग उससे दबते नहीं हैं। ये इतिहास इसका गवाह रहा है, चाहे आप किसी भी आंदोलन को उठा के देख लीजिए। और वैसा ही यहाँ पे भी हुआ और लोग यहाँ से गुस्सा होके उन्होंने इस आंदोलन को और बढ़ चढ़ के पार्टिसिपेट किया और पूरे देश भर में यहाँ पे मास प्रो, प्रोटेस्ट होना शुरू हो गए। इसके बाद क्या है, जार को भी उनके सामने झुकना पड़ा और जो लोग थे उनके सामने झुक के इसने क्या किया, एक ये जो Bloody Sunday की घटना है देखिए इस तरीके का इसका है। उसके बाद अक्टूबर मैनिफेस्टो आया। हाँ, तो साल 1905 के ही अक्टूबर में जो अक्टूबर मैनिफेस्टो आया, इसमें क्या है कि निकोलस सेकंड ने क्या किया, एक क्या बोलते हैं, लोगों को राइट देने के लिए, जैसे मैग्ना कार्टा वगैरह दिया था ना पहले, उसी तरीके से इनको एक मैनिफेस्टो दिया जिसमें क्या कहा गया कि मैग्ना कार्टा जैसे इंग्लैंड में दिया गया था, French Revolution में भी दिया गए हैं, अलग-अलग अधिकार दिए गए हैं। धीरे-धीरे राजा जब उनकी ताकत कमज़ोर होती है तो लोगों के सामने दब के जो डिक्लेरेशन देते हैं, उसी तरीके का एक मैनिफेस्टो ये था जिसमें लोगों को फ्रीडम ऑफ स्पीच और एक इलेक्टेड पार्लियामेंट देने का वादा किया, जिसको कहा गया ड्यूमा। हालांकि ये जो ड्यूमा बनी, ये लेजिस्लेचर जो बनी, इसमें शुरुआती में क्लर्जी लोग हुआ करते थे, नोबल्स हुआ करते थे, आम आदमी का इसमें ज़्यादा पार्टिसिपेशन था नहीं। और ये ड्यूमा भी कोई एक बार नहीं बनी। राजा को जब लगता था कि उसकी पावर कमज़ोर हो रही है और ड्यूमा में जो लेजिस्लेचर में जो बैठे लोग हैं वो जार की सत्ता को चैलेंज कर रहे हैं, तो ड्यूमा को डिसॉल्व करके उसने तीन बार, साल 1917 का जो रिवॉल्यूशन हुआ ना उससे पहले तीन बार ड्यूमा को रिजोल्व वो किया, दबाया। उसके बाद धीरे धीरे अपने लोगों को, अपने पपेट रूलर्स को उसके अंदर पपेट्स जो पॉलिटिशियंस थे उनको बिठाता रहा, ठीक है। लेकिन एक बार के लिए ही सही, लेकिन जनता की ताकत का एहसास जार को हुआ और जनता को भी ये महसूस हुआ कि उनकी बातों को सुना जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ें हुई यहाँ पे अक्टूबर मैनिफेस्टो में, और यहाँ पे जो रशिया का अब्सोल्यूट मोनार्क है उससे थोड़ी सी ताकत को छीनने में मदद करी। फिर बात करते हैं सोशलिज्म का जो राइज है यूरोप में और इसका जो इन्फ्लुएंस है रशिया में वो कैसे हुआ। वैसे तो आप जानते हैं कि सोशलिज्म जो है शब्द साल, अगर नहीं भी जानते हैं तो जान लीजिए, 1827 में रॉबर्ट ओवन ने इसकी शुरुआत की थी, इस शब्द को कॉइन किया था सबसे पहले, उससे पहले किसी ने इस्तेमाल ही नहीं किया था सोशलिज्म। रॉबर्ट ओवन एक वर्कर क्लास को, को के रिप्रेजेंटेटिव थे ब्रिटेन में, और ब्रिटेन इस समय इंडस्ट्रियलाइजेशन शुरू हो चुका था वहाँ पे। शुरू में तो जो इंडस्ट्रियल सोशलिज्म जो शब्द है ये इंडस्ट्रियल वर्कर्स के लिए ही था। एक्चुअल में देखा जाए तो बहुत लंबे समय तक सोशलिज्म और ये जो वर्कर क्लास के लिए जो उनके भले की बात चल रही थी वो इंडस्ट्रियलाइजेशन एक कैपिटलिस्ट सोसाइटी में ही थी, एग्रीकल्चरल सोसाइटी में था ही नहीं। ये तो फिर चाइना में जाके माओ जेदोंग के टाइम पे जो है सोशलिज्म वहाँ पे फैला है। हालांकि हम सोशलिज्म के बारे में, Communism के बारे में और कैपिटलिज्म के बारे में सेपरेटली बात करेंगे, यहाँ पे इसको बढ़ाते नहीं हैं। रॉबर्ट ओवन ने लोगों के लिए काम किया, इकोनॉमिकल ऑर्गेनाइजेशंस के लिए और वर्कर्स के इंटरेस्ट के लिए उन्होंने काम किया। लेकिन सोशलिज्म का जो सीरियसली जो ग्रोथ है, उसका जो राइज है वो हुआ कार्ल मार्क्स और इंगल्स के टाइम पे। कार्ल मार्क्स को तो एक तरीके से ट्रू फादर माना जाता है सोशलिज्म और Communism का, आप जानते ही होंगे। इन्होंने एक किताब लिखी थी कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो, और ये एक तरीके का मैनिफेस्टो ही था। इसमें बात कर रखी थी Communism के और उनके जो वर्कर क्लास है उनके अधिकारों की, उनको किस तरीके से आंदोलन में पार्टिसिपेट करना चाहिए, क्या-क्या उनके अधिकार होने चाहिए, इनके बारे में बात कर रखी थी। काफ़ी सारी थ्योरीज हैं मार्क्स की, और ये हैं कार्ल मार्क्स और ये हैं व्लादिमीर लेनिन। अब देखिए, कार्ल मार्क्स की थ्योरी और लेनिन की थ्योरीज में कुछ कुछ थोड़ा थोड़ा डिफरेंस है। कार्ल मार्क्स को ही फॉलो करते थे लेनिन, लेकिन कुछ कुछ चीज़ों को वो अलग से समझना चाहते थे, अलग से उनको इम्प्लीमेंट करना चाहते थे। देखिए क्या था, कार्ल मार्क्स की एक थ्योरी थी जिसको बोलते हैं historical materialism theory of Marx, Karl Marx. इस थ्योरी के हिसाब से उन्होंने कहा, उन, उस थ्योरी में उन्होंने बात करी है डिक्टेटरशिप ऑफ प्रोलेटेरिएट्स। प्रोलेटेरिएट्स ये बोलते थे वर्कर क्लास को, वर्कर्स को बोलते थे प्रोलेटेरिएट्स। इस शब्द का जब भी बात आए तो आप ये समझना है कि वर्कर्स की बात हो रही है। तो कार्ल मार्क्स का ऐसा मानना था कि किसी भी कैपिटलिस्ट सोसाइटी, किसी भी फ्यूडल सोसाइटी के अंदर एक दिन रिवॉल्यूशन होगा, वहाँ पे सोशलिज्म राइज होगा, उसके बाद वहाँ पे Communism भी आएगा और कम्युनिस्ट सरकार वहाँ पे बनेगी, ये होना तय है। ये कम, ये मानना था कार्ल मार्क्स का। हालांकि ऐसा हमेशा नहीं हुआ है कि हर एक कैपिटलिस्ट सोसाइटी आगे चल के सोशलिस्ट बन गई हो या कम्युनिस्ट बन गई हो, ऐसा नहीं हुआ है हमेशा, लेकिन कुछ केसेस में ऐसा हुआ भी है। तो कार्ल मार्क्स की जो थ्योरीज थी उसके अकॉर्डिंग कि ये जो वर्कर क्लास है, प्रोलेटेरिएट्स की क्लास है, इनको आंदोलन के थ्रू ये जो कैपिटलिस्ट के पास जो पावर है इसको छीनना पड़ेगा और अपने पास इस ताकत को शिफ्ट करना पड़ेगा, और इसी को बोला गया डिक्टेटरशिप ऑफ प्रोलेटेरिएट्स। लेकिन इसमें इन्होंने कहीं भी इस बात का जिक्र नहीं किया कि कहीं भी ये जो डिक्टेटरशिप है ये कोई एक आदमी डिक्टेटरशिप लेगा और वो उनका एक तरीके से लीडर बन के कैपिटलिस्ट को दबाएगा और उनसे ताकत को छीनेगा, ऐसा कहीं नहीं लिखा। लेकिन फिर लेनिन ऐसा कहते हैं कि मार्क्स की जो थ्योरीज हैं ये प्रैक्टिकल नहीं है, और बहुत सारे लोग कहते थे, सिर्फ लेनिन ही नहीं, बहुत सारे लोगों का यही मानना है कि इनकी जो थ्योरी है वो यूटोपियन है, वो हाइपोथेटिकल है, वो प्रैक्टिकल नहीं हो सकती। कारण ये है कि सारी वर्कर क्लास एक साथ आंदोलन करे और लोगों से अधिकार छीने कैपिटलिस्ट फ्यूडल लॉर्ड से, और उसके बाद उस अधिकारों का बंटवारा इक्वली कर ले, ऐसा पॉसिबल नहीं है। ठीक है, तो इसीलिए लेनिन ने कहा कि किसी एक आदमी को डिक्टेटरशिप खुद लेनी पड़ेगी प्रोलेटेरिएट्स के बिहाफ में, उन वर्कर क्लास के खिलाफ की बिहाफ पे खुद को डिक्टेटर घोषित करना पड़ेगा और इन जो कैपिटलिस्ट सोसाइटी के जो पावरफुल लोग हैं इनसे वो ताकत को छीन के उसका डिस्ट्रीब्यूशन करना पड़ेगा, ऐसा लेनिन का मानना था। और लेनिन ऐसा मानते थे, इसीलिए इसको ये प्रैक्टिकली कर भी पाए। ठीक है, फिर बात आती है, ये है सोशलिज्म की बात, और ये लेनिन जो हैं ये आगे चल के रशिया में इस रिवॉल्यूशन का बड़ा महत्वपूर्ण हिस्सा भी रहेंगे। तो ये सोशलिज्म क्या था और किस तरीके से इसने इन्फ्लुएंस किया रशिया को, वो मैंने आपको यहाँ पे समझाया। अब बात आती है February Revolution of 1917। 1917 का जो रिवॉल्यूशन था, एक्चुअल में ये आपको मैंने बता ही दिया था, जूलियन कैलेंडर के हिसाब से हुआ था फरवरी में, तो एक्चुअल में ये कब हुआ था, मार्च महीने में हुआ था। 8 मार्च 1917 को शुरू हुआ था। 8 मार्च क्या होता है, इंटरनेशनल वीमेंस डे। तो इंटरनेशनल वीमेंस डे के दिन ये शुरू हो गया था, ये फरवरी, February Revolution.
क्यों हुआ? लंबे समय से जो एक तो वहाँ पे जो इन्होंने ड्यूमा बनाई थी उसका बार बार तख्ता पलट हो रहा था। राजा अपने जार अपनी मर्जी से वहाँ पे धीरे धीरे करके वहाँ पे सत्ता का अधिग्रहण कर रहा था कि खुद तो जार था ही, लेकिन वहाँ पे ड्यूमा में भी लोगों के रिप्रेजेंटेटिव ना होके जार के पपेट वहाँ पे बैठे हुए थे। तो ड्यूमा का जो है फेलियर, एक तो वो बड़ा रीज़न था। उसके बाद ये है food shortage, world war one में रशिया का पार्टिसिपेशन, जिससे लोग बिल्कुल खुश नहीं थे। लोग बिल्कुल नहीं चाहते थे रशिया के कि रशिया जो है वर्ल्ड वॉर वन में पार्टिसिपेट करे। साल 1914 से आपको पता है साल 1918 तक रशिया पहला वर्ल्ड वॉर चला है, जिसमें रशिया ने बढ़ चढ़ के भाग भी लिया और रशिया को इसका बहुत बड़ा हर्जाना चुकाना पड़ा। बहुत सारे लोगों की डेथ हुई, बहुत सारे सोल्जर्स उनके मारे गए, बहुत सारा इकोनॉमिकल घाटा भी हुआ, ठीक है। और जिस वॉर में रशिया किसी तरीके से कोई पार्टी था ही नहीं शुरू में, और रशिया ने ज़बरदस्ती की संधियां कर करके लोगों की तरफ से लड़ाई लड़ी, तो इसलिए लोग इससे नाराज़ थे और इसी की वजह से बहुत सारे यहाँ पे पब्लिक प्रोटेस्ट चल रहे थे पूरे पेट्रोग्राड शहर, स्पेशली जो उनकी राजधानी थी वहाँ पे, ठीक है। तो स्ट्राइक चल रही थी पूरे देश में। लेकिन फरवरी महीने में अचानक से ये जो रिवॉल्यूशन है ये थोड़ा तेज़ हो गया और विमेंस ने भी इसमें खूब पार्टिसिपेट किया। और इसमें एक विमेन थी जिसका नाम था मार्फा, क्या नाम था, मार्फा वेली वेसी वेसी एक्चुअल में मीनिंग आप ध्यान में नहीं है मेरे को, वेसिलेवा। मार्फा मेसिलेवा जो थी, इस विमेन ने अकेले ही सिंगल हैंडेडली एक स्ट्राइक करी थी एक फैक्ट्री में, और वहाँ पे इन्होंने काम करने से मना कर दिया। और जब इनको मनाने की कोशिश की तो इन्होंने कहा कि आप मुझे ब्राइब करने की कोशिश मत कीजिए, आप लोगों के अधिकारों के बारे में बात कीजिए, जो वर्कर क्लास की जो हालत है उसको सुधारने की कोशिश कीजिए। तो इस तरीके से पूरे देश में बहुत जगह पर जो है आंदोलन चल रहे थे। लोगों ने यहाँ पर अटैक करना शुरू कर दिया था गवर्नमेंट बिल्डिंग्स जो थी उनके ऊपर, और जो यहाँ पे जो बड़े-बड़े ज़मींदार थे उनको मारना, उनको लूटना, ये सब शुरुआत हो चुकी थी, ठीक है। और लोग यहाँ पे सड़कों पे निकल चुके थे। जार को भी यहाँ पे एक तरीके से झुकना पड़ा। एक्चुअल में क्या हुआ, जो ड्यूमा के जो लोग थे, जो ड्यूमा में जो रिप्रेजेंटेटिव्स थे, वही जार के पास गए। उन्होंने कहा कि अगर ऐसा ही आंदोलन चलता रहा, देखिए कोई नॉर्मल आंदोलन नहीं था, जैसे रशिया में फ्रांस French Revolution और वो चल रहा था, उसमें थोड़ा सा कम ब्रूटल था, ये आंदोलन ज़्यादा ब्रूटल था। यहाँ पे लोग मारने पे, अपने ज़मींदारों को मारने में बिल्कुल भी हिचकिचा नहीं रहे थे। उनको इतना गुस्सा भरा पड़ा था कि वो यहाँ पे किसी को भी, जो भी आदमी उनके खिलाफ लगता था उनको, उसको वो मार भी देते थे, उनको लूट लेते थे। तो यहाँ से जार को भी एक तरीके से डर लगने लग गया कि कल को हो सकता है कि लोग उसको मार दें। एक्चुअल में यहाँ तो इस February Revolution में तो नहीं मारा, लेकिन आगे चल के आप October revolution में देखेंगे तो जार को सच में मार दिया था लोगों ने। तो लोग बहुत ज़्यादा हिंसक हो चुके थे यहाँ तक। तो मार्च महीने में जार ने क्या किया, अपना पद जो है वो छोड़ दिया, एब्डिकेट कर दिया। और एब्डिकेट करने का मतलब ये है कि कम्प्लीटली अपनी मर्जी से छोड़ दिया। अपनी मर्जी से तो क्या, वो दबाव था और इनको यही था रिकमेंडेशन कि आप जार का पद छोड़ दोगे तो आप बच जाओगे। उन्होंने अपने बेटे को भी यहाँ से सक्सेशन से हटा लिया और अपने भाई मिखाइल को कहा कि तुम जार बन जाओ, हो सकता है कि लोग तुम्हें पसंद करने लगें और तुम्हें मारे ना और तुम्हें तुम्हारी सत्ता को स्वीकार कर लें। लेकिन मिखाइल ने भी मना कर दिया और वो भी यहाँ पे इस आंदोलन में वो मतलब जार बनना नहीं चाहते थे। तो यहाँ से जो है रशिया में मोनार्की का अंत हो गया, जो कि इतना बड़ा अंपायर का एक जार अपने पद को उसको छोड़ना पड़ गया। तो इसका मतलब आप समझिए कि कितना हिंसक आंदोलन था, कितने लोग डरे हुए, कितना डरा हुआ था जार, ठीक है। और यहाँ पे जो प्रोविजनल गवर्नमेंट थी, जो इंपीरियल गवर्नमेंट थी, उसने जार की गवर्नमेंट को कम्प्लीटली रिप्लेस कर दिया, ठीक है। तो अब एक बात आती है कि इसके बाद क्या हुआ। रशिया में दो पार्टियां थीं, मेनली दो पार्टियां के दो पॉलिटिकल ग्रुप थे। एक तो लिबरल्स का था और दूसरी तरफ वो बोल्शेविक्स थे। मेंशेविक्स और बोल्शेविक्स बोलते हैं इनको। बोल्शेविक्स तो थे एक तरीके से लेनिन के, और यहाँ पे मेन एम ई एन लगा दूँ बी ओ एल की जगह मेंशेविक्स। मेंशेविक्स जो थे वो थे लिबरल्स, उसमें एरिस्टोक्रेट्स भी थे, नोबल्स भी थे, और बड़े वो लोग जो कैपिटलिज्म को सपोर्ट करते थे, थोड़ा बहुत प्राइवेट प्रॉपर्टीज़ को सपोर्ट करते थे, सोशलिज्म को ज़्यादा बेसिकली सपोर्ट नहीं करते थे, वो मेंशेविक्स थे। उनको वाइट्स भी बोला जाता है, बोल्शेविक्स को रेड्स भी बोला जाता है। आगे चल के हम इसके बारे में भी डिस्कशन करने वाले हैं। तो इसके अंदर प्रोविजनल गवर्नमेंट में शुरुआत में मेंशेविक्स का बड़ा ही प्रभाव था, बोल्शेविक्स इसमें पावर में नहीं थे। तो इन्होंने क्या किया, रशिया जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में था, शुरुआत में सारा रशिया देखो विरोध में था इस चीज़ के कि रशिया में, रशिया को वर्ल्ड वॉर फर्स्ट में नहीं रहना चाहिए। लेकिन जो मेंशेविक्स थे, जो लोग ये अभी प्रोविजनल गवर्नमेंट थे, इन्होंने कंटिन्यू रखा। ये वर्ल्ड वॉर वन से अभी विड्रॉ नहीं करना चाहते थे और इससे लोग नाखुश थे, बिल्कुल नाखुश थे। लोग चाहते थे कि तुरंत ज्यों ही जार सत्ता से हटे और ये प्रोविजनल गवर्नमेंट है ये यहाँ से वर्ल्ड वॉर वन से विड्रॉ कर ले, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। और बहुत सारे सोल्जर्स जो थे वो भी इससे नाखुश थे, क्योंकि वो उस लड़ाई में बहुत सारे लोग मारे जा रहे थे, बहुत सारे लोग इस जॉब को छोड़ देना चाहते थे, जॉब को इस क्या बोलते हैं वर्ल्ड वॉर को छोड़ देना चाहते थे। इसीलिए जो रशिया की कंडीशन है वो भी ख़राब होती जा रही थी। दूसरी चीज़ क्या है, ईस्टर्न जो इलाका है यहाँ का, जिसमें जापान जो है रशिया को हरा रहा था बार बार, और जर्मनी भी इनकी फूड सप्लाई को एक तरीके से ब्लॉक कर रहा था। तो इस तरीके से क्या होता है, रशिया को बहुत सारा नुकसान हो जाता है, फूड शॉर्टेज भी हो जाते हैं, लोग भी मारे जाते हैं, इकोनॉमिकल घाटा भी होता है, फूड सप्लाई की प्रॉब्लम हो जाती है। तो लोग और ज़्यादा नाराज़ हो जाते हैं कि हमारे देश में हम क्यों झेल रहे हैं ये सब चीज़ें, जबकि हमारी चुनी हुई सरकार है, हमारे यहाँ पे लोगों ने तो डेमोक्रेसी मान ही लिया था ना जो ही जार की सत्ता का अंत हुआ, तो उसके बाद तो आपको लोगों की बात को सुनना चाहिए, लेकिन उन्होंने नहीं सुनी। धीरे धीरे करके मेंशेविक्स के खिलाफ हो गए लोग और बोल्शेविक्स का समर्थन करने लग गए। बोल मेंशेविक्स जो हैं इन्होंने बोल्शेविक्स को यहाँ पे बैन भी कर दिया, जो लेनिन की पार्टी है उसको बैन भी कर दिया। लेनिन को एक बार के लिए तो रशिया को छोड़ के बाहर जाना पड़ा, भागना पड़ा, और उसके बाद वो कुछ टाइम बाद वापस आए। तो बोल्शेविक्स का जो समर्थन है वो बढ़ गया। लोग जो हैं फूड शॉर्टेज की वजह से जो नोबल्स हैं उनको लूटने लगे, उनको मारने लगे, और ये जो रिवॉल्यूशन है धीरे धीरे करके जो अंत हुआ था एक तरीके से फरवरी में, वो धीरे धीरे वापस से बढ़ने लग गया कि जार की सत्ता से अंत उनको मुक्ति मिल गई थी, लेकिन अभी भी उनकी जो प्रोविजनल गवर्नमेंट है वो उनकी बातें नहीं सुन रही थी, ये बात है। फिर क्या हुआ, अगस्त सितंबर महीने में एक मिलिट्री लीडर है जिनका नाम था, जिनका नाम था कोर्नोविल कोर्निवोलोव, ये कमांडर थे उस समय रशियन आर्मी के। इन्होंने सोचा कि ये तख्ता पलट क्यों ना कर दें प्रोविजनल गवर्नमेंट का, और ये यहाँ को सत्ता को हथियाना चाहते थे। अब ये है कि सरकार के पास तो मिलिट्री एक ही होती है, आप सभी जानते हैं, और मिलिट्री ही चाहती है कि उनका तख्ता पलट हो जाए, कू हो जाए। तो यहाँ से जो ये जो मेंशेविक्स थे इन्होंने हेल्प मांगी बोल्शेविक्स ने। बोल्शेविक्स यानी कि ये कम्युनिस्ट और सोशलिस्ट जो थे, इनसे मदद मांगी और उनसे कहा कि हमारी जो तख्ता पलट होने वाला है इससे आप हमें बचा लीजिए। और ये कैसे बचा सकते थे? ये इसलिए बचा सकते थे क्योंकि इनके पास एक मिलिशिया हुआ करते थे जिनका नाम था रेड गार्ड। इनके पास ट्रेनिंग हुआ करती थी बेसिकली, और एक तरीके से ये गार्ड्स थे, इनके पास काफ़ी हथियार भी हुआ करते थे। तो इन्होंने पेट्रोग्राड शहर को प्रोटेक्ट किया और ये जो मिलिट्री कू होने वाला था इससे इस गवर्नमेंट को, इस प्रोविजनल गवर्नमेंट को बचा लिया। ठीक है, तो बेसिकली ये है कि मेंशेविक्स को भी बोल्शेविक्स की मदद लेनी पड़ी। उसके बाद क्या होता है, धीरे धीरे ये जो प्रोविजनल गवर्नमेंट बनी हुई थी इसकी क्रेडिबिलिटी जो है उसके ऊपर लोगों को संदेह होने लगा और वो जानने नहीं लगे, वो समझने नहीं लगे कि ये क्या कर क्या रहे हैं। न तो ये लोगों की बात सुनते हैं, न ये ढंग से सरकार चला पाते हैं, न ये मिलिट्री को, को भी खुद बचा पाते हैं, तो इनका रोल क्या है। और दूसरी तरफ यहाँ पे बोल्शेविक्स को इन्होंने राजधानी में बुला लिया था, बोल्शेविक्स भी पावरफुल हो गए। ठीक है, तो धीरे धीरे क्या है, ये जो लिबरल्स और ये जो प्रोविजनल गवर्नमेंट्स के जो लोग थे इनको धीरे धीरे साइडलाइन कर दिया गया। और उसके बाद क्या होता है कि रशिया जो है सितंबर महीने में रिपब्लिक बन चुका था। हालांकि धीरे धीरे जो कॉन्स्टिट्यूशन लिखा जा रहा था जार की सत्ता के अंत के बाद, तो रिपब्लिक तो इन्होंने सितंबर में घोषित कर दिया, लेकिन अभी भी सरकार किसकी है, प्रोविजनल गवर्नमेंट्स की। प्रोविजनल गवर्नमेंट है वो, इंपीरियल गवर्नमेंट अभी भी वहीं पे वही है। ठीक है, उन्होंने सत्ता को रखा हुआ है। उसके बाद क्या है, अक्टूबर महीने में रिवॉल्यूशन हुआ। और एक बात देखिए, ये जो रिपब्लिक घोषित किया इसके बाद इन्होंने तुरंत चुनाव नहीं करवाए। चुनाव करवा देते तो लोगों का रुख पता चल जाता कि वो बोल्शेविक्स को चाहते हैं या मेंशेविक्स को चाहते हैं। और इसलिए धीरे धीरे क्या है कि चुनाव की मांग होने लग गई, रिफॉर्म्स की मांग होने लग गई, वर्ल्ड वॉर से रिवो एक तरीके से क्या बोलते हैं कॉल ऑफ करने की इन्होंने की मांग हो गई कि वर्ल्ड वॉर से विड्रॉ कर लीजिए, सॉरी, इस चीज़ की डिमांड होने लग गई। उसके बाद एक तरह से लेनिन वहाँ पे वापस आ चुके थे, व्लादिमीर लेनिन आ चुके थे, लोग उनसे बड़े प्रभावित थे। उनके जो स्पीचेज़ हैं, उन्होंने जगह जगह जाके स्पीचेज़ दिए। आपको मैं दिखाऊं, ये लेनिन है और इतने सारे लोग इनकी बातों को सुनने आते थे। ये इक्वलिटी की बात करते थे, लोगों के वर्कर क्लास की, प्रोलेटेरिएट्स की हक की बात करते थे, तो लोगों के बीच में काफ़ी मशहूर भी थे। और उस समय एक बात तो है ही कि सोशलिज्म एक बहुत ही पॉपुलर आइडिया था। लोगों को लगता था कि हमें कैपिटलिज्म से आज़ादी मिलेगी, हम सभी के पास इक्वल रिसोर्सेज होंगे, इक्वलिटी की बात करेंगे, ठीक है। तो इसके जो कमियाँ थी वो किसी को नहीं दिख रही थी, वो तो बाद में पता चलती है ना जब वो चीज़ प्रैक्टिकल शेप में आती है। लेकिन यहाँ पर बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल रहे लेनिन लोगों को प्रभावित करने में। आप जानते हैं कि लेनिन का प्रभाव जो है वो भारत में भी आपको आगे चल के देखने को मिलता है। बहुत सारी पार्टियाँ बनी यहाँ पे, जो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया है, कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सिस्ट है, लेनिन मार्क्सिस्ट लेनिनिस्ट है, ठीक है। इवन भगत सिंह जो खुद अपने आप को कम्युनिस्ट बोलते थे, वो भी लेनिन से काफ़ी प्रभावित थे, ये बात सच है, देखिए, ठीक है। उसके बाद क्या है, लेनिन ने क्या किया, एक प्लान बनाया कि अक्टूबर, उस समय का जो अक्टूबर महीना था, एक्चुअल में 6 नवंबर की बात है, 6-7 नवंबर की, और लेकिन अगर जूलियन कैलेंडर की बात करें तो 24-25 अक्टूबर महीने में इन्होंने कहा कि आप जितने भी रेड गार्ड्स तो थे ही पेट्रोग्राड शहर में, तो जितनी भी गवर्नमेंट बिल्डिंग्स हैं, जितने भी अधिकारी हैं, जितने भी ये लिबरल्स और एरिस्टोक्रेट्स हैं, इनकी बिल्डिंग्स को और इन लोगों को आप यहाँ पे जाके कंट्रोल कर लीजिए अचानक से। और ये प्लानिंग इन्होंने कर रखी थी कि अचानक से जाके इस 2 दिन में ये इनको कैप्चर कर लेंगे, ठीक है। तो इन्होंने जब सभी लोगों को, प्रोविजनल गवर्नमेंट्स को एक तरह से बंधक बना लिया, तो ये जो कू है, ये ब्लडलेस कू जो है, जिसमें किसी तरीके को किसी को मारना नहीं पड़ा, किसी तरीके का हथियार नहीं उठाना पड़ा, ये इनका आसानी से सक्सेसफुल हो गया, क्योंकि रेड आर्मी के पास इतनी पावर हो चुकी थी और पूरी राजधानी के अंदर रेड गार्ड्स मौजूद थे, तो इन्होंने आसानी से प्रोविजनल गवर्नमेंट को रिप्लेस करके खुद यहाँ पे प्रीमियर बन गए, ठीक है। और उसके बाद धीरे धीरे क्या है, पेट्रोग्राड शहर जो है ये कम्प्लीटली बोल्शेविक्स के कंट्रोल में आने लग गया और लेनिन यहाँ पे नई गवर्नमेंट बना के उसके हेड बन जाते हैं। तो यहाँ से क्या होता है, वो अपने आप को डिक्टेटर ऑफ प्रोलेटेरिएट्स बना देते हैं और पहले प्रीमियर बना देते हैं, फर्स्ट प्रीमियर। ये तो आगे चल के बनेगा हालांकि साल 1922 में, लेकिन शुरुआत में ये खुद को डिक्टेटर ऑफ प्रोलेटेरिएट्स ही बोलते हैं। वो खुले बोलते हैं कि मैं तो डिक्टेटर हूँ, लेकिन वर्कर्स का, वर्कर्स के बिहाफ पे डिक्टेटर हूँ, मैं कम्युनिस्ट से के खिलाफ डिक्टेटर हूँ, मैं इक्वलिटी के बात करने वालों के पक्ष में डिक्टेटर हूँ, ऐसी बातें वो करते थे, ठीक है। लेकिन उसके बाद क्या है, जो ही सत्ता पलट हुआ, तख्ता पलट हुआ, तो वो लोग जो कि अभी सत्ता से हटे हैं तो वो एक तरह से रिवोल्ट तो करेंगे ही, वो एक तरीके से सिविल वॉर की जैसी सिचुएशन तो बनेगी ही। तो इसी के दौरान सत्रह सौ सत्रह के लास्ट में तो ये तख्ता पलट हुआ ही था, 1718 से लेके 20 के बीच का जो समय है वो है रशियन सिविल वॉर का, जिसमें लगभग 20 से 30 मिलियन लोगों की डेथ हुई, कैजुअलिटी हुई इस वॉर में। और क्या होता है, इस बोल्शेविक्स रिवॉल्यूशन के बाद जो रेड और वाइट्स हैं वो एक दूसरे के सामने आ जाते हैं। रेड्स कौन? रेड्स तो यही हैं बोल्शेविक्स, जो Communism और Socialism के आइडिया में बिलीव करते हैं और एक तरीके से लेनिन के समर्थक हैं। और दूसरी तरफ थे वाइट्स, वो लोग जो एरिस्टोक्रेट्स हैं, क्लर्जी हैं, जिनके अधिकार छीने जा रहे थे बेसिकली, जो प्राइवेट प्रॉपर्टीज़ को रखना चाहते थे, जो नोबल मैन थे, जिनके पास बड़े ज़मींदार थे, फ्यूडल लॉर्ड थे, और जो कैपिटलिस्ट, कैपिटलिस्ट आइडिया के समर्थक थे, उन सभी का क्या बोलते हैं, वाइट्स में शामिल किया जाता है। तो वाइट्स में सिर्फ यही नहीं, सिर्फ रशियन लोग नहीं थे, दूसरे देश जो थे यूएसए, फ्रांस, जर्मनी, इंग्लैंड, ये सब लोग भी इन वाइट्स को समर्थन दे रहे थे, क्योंकि आप जानते हैं कि कैपिटलिज्म और कम्युनिस्ट दोनों एक दूसरे के विरोधी भाषी आइडियाज़ हैं। इनके ऊपर तो काफ़ी दुनिया भर में आप जानते हैं आइडियोलॉजिकल वॉर है। तो आइडियोलॉजिकल वॉर के लिए ये लोग जो हैं चाहते थे कि वहाँ पे Communism की सरकार ना बने, कम्युनिस्ट गवर्नमेंट ना बने, और एक तरीके से ये रेड्स के खिलाफ थे। तो लेकिन अंत में रेड्स की यहाँ पे जीत हुई। ऑब्वियसली साल 1920 आते आते यहाँ पे वाइट्स को कम्प्लीटली इन्होंने हरा दिया, बहुत सारे लोगों को यहाँ पे मारा गया, एलिमिनेट किया गया, और रशियन जो ब्रूटल रशियन सिविल वॉर है उसका अंत साल 1920 में कम्प्लीटली ख़त्म हो गया, ठीक है। और उसी दौरान, उसी वॉर के दौरान, सिविल वॉर के दौरान जुलाई 16 जुलाई 1918 के दिन रोमानोव फैमिली के जो मेंबर थे निकोलस सेकंड और उनकी वाइफ और उनके जो बाप की फैमिली मेंबर, उनको भी यहाँ पे एग्जीक्यूट कर दिया गया, ठीक है, उनको भी मार दिया गया, ठीक। उसके बाद <clears throat> साल 1920 में, 1920 तक जीत गए थे, लेकिन धीरे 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 करके साल 1922-23 में जाके लेनिन ने रेड आर्मी को एक तरीके से विक्ट्री उनकी घोषित कर दी और उन्होंने कहा कि हम ये वॉर जीत चुके हैं और अब ये जो रशियन अंपायर है पूरा का पूरा ये बनेगा सोवियत यूनियन। सोवियत का मतलब होता है संघ, एक तरह से सोवियत संघ नहीं, मतलब एक तरीके से वर्कर्स के लिए होता है, वर्कर्स की जो यूनियन है उसके लिए सोवियत शब्द इस्तेमाल किया जाता है। तो सोवियत यूनियन बना और ये था USSR। ये, ये जो हल्के येलो कलर का ब्राउन कलर का जो आपको दिख रहा है, इतना बड़ा रशियन एम्पायर था ये, इतना बड़ा USSR था। हालांकि साल उन्नीस सौ इक्यानवे में ये टूट के पंद्रह छोटे-छोटे देशों में बट गया, जिसमें रशिया सबसे बड़ा था, कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, किर्गिस्तान, तजाकिस्तान, ये जॉर्जिया, यूक्रेन, मंगोलिया, बेलारूस, लातविया, ये सब देश इसी USSR का हिस्सा हुआ करते थे, जो उन्नीस सौ इक्यानवे में विघटित हो गया। क्यों हुआ, क्या कुछ हुआ, उसको हम एक सेपरेट वीडियो में बिल्कुल पढ़ेंगे। लेकिन अब जानते हैं कि Russian Revolution का इम्पैक्ट क्या है world history पे, इसका महत्व क्या है, इसकी लेगेसी क्या है। देखिए, Russian Revolution ऑब्वियसली सिर्फ रशियन फिनोमिना तो नहीं था, इसका जो प्रभाव है वो पूरे दुनिया भर के देशों पे पड़ा और स्पेशली जो कैपिटलिस्ट कंट्रीज़ थे, जो इंपीरियलिस्टिक कंट्री थे, जहाँ पे इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ था और कैपिटलिज्म को वो सपोर्ट करते थे, उन देशों के लिए ये एक चैलेंज था, उनके लिए अलार्मिंग क्लॉक था एक तरह से ये। क्योंकि जो कार्ल मार्क्स ने कहा था कि एक दिन एक ऐसा रिवॉल्यूशन होगा जो कैपिटलिज्म की नींव को हिला के रख देगा और उसके बाद वहाँ पे कम सोशलिस्ट आइडियाज़ का राइज होगा और कम्युनिस्ट गवर्नमेंट बनेगी। तो पहले तो कार्ल मार्क्स की इन बातों का मजाक सा उड़ाया जाता था कि ये ऐसा कुछ नहीं हो सकता, ये सब आपकी मनगढ़ंत बातें हैं, आप इन चीज़ों में बिलीव कर रहे हैं तो करिए, लेकिन ऐसा कभी होने वाला है नहीं। लेकिन फिर भी ये हो गया। पहले छोटी मोटी स्ट्राइक हुआ करती थी, किसी देश के अंदर छोटे मोटे डिमांड्स रखते थे लोग, वर्कर्स रखते थे और वो मांगें पूरी हो जाती थी, कभी नहीं होती थी, लेकिन कोई ऐसी कम्युनिस्ट सरकार नहीं बनी थी और यहाँ पे कम्युनिस्ट गवर्नमेंट बन गई थी। तो ये जो Communism का आइडिया है ये प्रैक्टिकल है, ये सबको यहाँ पे इन्होंने जता दिया था। रशिया के आंदोलन ने इन कैपिटलिस्ट कंट्रीज़ को ये बता दिया था कि ऐसा हो सकता है। उसके बाद इस रिवॉल्यूशन में ट्रूली इक्वलिटी की बात हुई, स्टैब्लिशमेंट, एक ऐसा आंदोलन जिसमें इक्वलिटी सबको मिली। ऐसा नहीं जैसे French Revolution या अमेरिकी रिवॉल्यूशन, अमेरिकी वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस था वो तो चलिए, लेकिन जैसे French Revolution में भी ऐसा नहीं है कि सबको अधिकार मिल गया हो। वहाँ पे बहुत सारे जो स्लेव्स थे उनको अधिकार नहीं मिल रहा था, वहाँ पे बहुत सारे जो, जो विमेन जो थी उनको तो किसी को नहीं मिल रहा था पार्टिसिपेशन करने का, लेकिन यहाँ पे ट्रू मायनों में इक्वलिटी थी इस रिवॉल्यूशन में, ये अंत में ये था। उसके बाद यहाँ पे प्राइवेटाइजेशन जो है, प्राइवेट प्रॉपर्टीज़ हैं उनको अबोलिश कर दिया गया, कंप्लीटली कंट्रोल जो है स्टेट का हुआ प्रोडक्शन पे, किसी भी तरीके का प्राइवेट सेक्टर नहीं रखा गया, ठीक है। और उसके बाद सारे रिसोर्सेज को नेशनलाइज किया गया, ठीक है। जो जितने भी रिसोर्सेज हैं वो उस देश के हैं, उस स्टेट के हैं, किसी व्यक्ति विशेष का नहीं है। मतलब कंप्लीटली प्राइवेट प्रॉपर्टी का अबोलिशन, यही तो है Communism का आइडिया ऑब्वियसली। और उसके बाद इसी ने, इसी Russian Revolution ने कहीं कहीं छोटी सी नींव तो रख ही दी थी उस कोल्ड वॉर की, जो कि वर्ल्ड वॉर सेकंड के बाद माना जाता है कि कोल्ड वॉर का एरा शुरू हुआ, उन्नीस सौ इक्यानवे तक चला, उन्नीस सौ पचास से इक्यावन के इक्यानवे के बीच में लगभग चला। लेकिन एक बात है कि जो कोल्ड वॉर की जो लड़ाई थी, जो वो आइडियोलॉजिकल बैटल थी, वो तो कम्युनिस्ट और कैपिटलिज्म आइडिया के बीच में ही थी ना, और वो Communism का जो आइडिया है वो तो अभी सेटअप हुआ था इस Russian Revolution के बाद। तो इसीलिए कहीं ना कहीं वो जो कोल्ड वॉर की नींव है वो इस Russian Revolution से रखी गई। ठीक है, तो ये था हमारे वीडियो का अंत। होपफुली आपको Russian Revolution के बारे में सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। अगर किसी तरह कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं, अपनी राय भी व्यक्त कर सकते हैं। और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, और आने वाले वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। So thank you so much for watching this video. Have a good day, see you in next class.